नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे betadine gargle के बारे में। Betadine mint gargle में povidone iodine होता है जो कई प्रकार के जंतु का विनाश करता है, जैसे bacteria, viruses, fungi, spores और simple organisms. ये मुंह के और गले के सूखने और खराश में भी आराम देता है। वैसे betadine बहुत ही कॉमन ब्रांड है, आपको ये कहीं भी फार्मेसी में मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको ये नहीं मिलता है तो आप आपके फार्मासिस्ट से इसका ऑल्टरनेटिव ब्रांड भी मांग सकते हैं, जैसे कि बीटाकाइंड, पोविशील्ड, सिप्लाडीन, पोविफाइन इत्यादि। अब हम जानते हैं कि betadine काम कैसे करता है। Betadine gargle का मेन इंग्रेडिएंट povidone iodine है, जिसे आयोडोफोर भी कहा जाता है। इसका मतलब है कि povidone iodine के कैरियर का काम करता है। आयोडीन एक एक्टिव मॉइटी है जो माइक्रोब्स को मारने का काम करती है। जब एक कॉम्प्लेक्स से छूटता है तब फ्री आयोडीन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के सेल वॉल में घुसकर प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड स्ट्रक्चर के सिंथेसिस में बाधा लाता है। अब हम जानते हैं इसके यूजेस के बारे में। ये मुंह और गले के लाइनिंग के एक्यूट इन्फेक्शन जैसे मसूड़ों में सूजन और मुंह के छालों के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। ये दांतों की या मुंह की surgery के दौरान और बाद भी बाद भी इस्तेमाल किया जाता है। अब हम जानते हैं betadine mint gargle के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। Betadine gargle से आपको हल्की खुजली या फिर त्वचा में जलन हो सकती है, हालांकि ये साइड इफ़ेक्ट सभी लोगों में नहीं दिखाई देते। बहुत ही कम लोगों में इसकी एलर्जिक रिएक्शन देखी गई है, जिसमें रैश, लाली, सूजन या फिर खुजली जैसे लक्षण हो सकते हैं। 12 साल से कम उम्र के बच्चों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। Betadine gargle को निगलना नहीं है। इसको इसे gargle करने के आधे घंटे तक आपको ना कुछ खाना है, ना पीना है, ना ही स्मोक करना है। इसे आप सात दिनों तक ज़्यादा से ज़्यादा दिन में चार बार gargle कर सकते हैं। तो ये हो गई जानकारी betadine gargle के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो में बताई हुई जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी तो आप आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। ऐसे ही यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए Pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी उसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you and take very good care of yourself.